नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel law exam guide पर। मित्रों, अभी हाल ही में दो बड़ी परीक्षाएं होने वाली हैं। एक है M P P S C का मेंस का एग्जाम और दूसरा है मध्य प्रदेश उच्च न्यायिक सेवा का प्रारंभिक परीक्षा का एग्जाम। मित्रों, इन दोनों ही परीक्षाओं में एससी एसटी एक्ट जो है सिलेबस के रूप में शामिल किया गया है और आज हम जो है इस वीडियो लेक्चर में हम एससी एसटी एक्ट के इंट्रोडक्टरी पार्ट पर बात करेंगे। देखिए मित्रों, हम ये वीडियो सीरीज बना रहे हैं जिसमें एससी एसटी एक्ट को हम पूरा कंप्लीट करेंगे और इस वीडियो सीरीज में जो है हम टारगेट करेंगे कि हम इसके प्रावधानों को अच्छे से कैसे याद कर सकते हैं, क्या क्या प्रावधान है उनको समझेंगे। इसी के साथ साथ हम माननीय सर्वोच्च न्यायालय के उन महत्वपूर्ण बातों वादों पर भी चर्चा करेंगे जो कि एससी एसटी एक्ट के लिए बड़े महत्वपूर्ण हैं। चलिए मित्रों, शुरुआत करते हैं एससी एसटी एक्ट पर। देखिए मित्रों, एससी एसटी एक्ट को पढ़ने से पहले जब हमेशा आपके दिमाग में यह प्रश्न उत्पन्न होना चाहिए कि एससी एसटी एक्ट का सोर्स क्या है, ये वास्तव में संविधान के किस अनुच्छेद से प्रेरित होकर ये एक्ट बनाया गया है। तो मित्रों, आर्टिकल सत्रह जो है, अनुच्छेद सत्रह जो है, यह प्रावधान करता है कि अस्पृश्यता का अंत किया जाएगा। तो इसी आर्टिकल से प्रेरित होकर हमारी पार्लियामेंट ने एससी एसटी एक्ट को बनाया है। ध्यान रखिएगा मित्रों, प्रारंभिक परीक्षाओं में कई बार पूछा जाता है कि एससी एसटी एक्ट जो है किस अनुच्छेद से प्रेरित होकर बना है, तो आर्टिकल सत्रह ध्यान रखना है। फिर इसके बाद मित्रों बात करते हैं इसकी दो प्रमुख डेट्स पर, दिनांकों पर। देखिए मित्रों, हमारा जब एससी एसटी एक्ट बना तो इसे राष्ट्रपति महोदय ने जो है स्वीकृति प्रदान की। तो ध्यान रखिएगा मित्रों, ग्यारह सितंबर को राष्ट्रपति महोदय ने इसे स्वीकृति प्रदान की थी। और इस डेट को याद कैसे रखें, तो मित्रों मैं आपको एक बहुत अच्छा फैक्ट बता देता हूं कि हमारे जो फ्रीडम फाइटर हैं मोहम्मद अली जिन्ना साहब, जो कि पाकिस्तान में कायदे आजम के नाम से प्रसिद्ध हैं या जो कायदे आजम के नाम से जो है जाने जाते हैं, इनकी मृत्यु जो है ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। तो मित्रों, केवल एक फैक्ट के रूप में अगर आप इसको दिमाग में बैठा के रखें और दूसरे फैक्ट से लिंक कर लें कि एससी एसटी एक्ट को राष्ट्रपति की स्वीकृति जो है ग्यारह सितंबर से जो है इसको स्वीकृति मिली थी और ग्यारह सितंबर ये एक डेट है जिस दिन मोहम्मद अली जिन्ना की मृत्यु भी हुई थी। इसके साथ मित्रों जो मेन प्रश्न आता है एग्जाम में, ध्यान दीजिएगा मित्रों, प्रेसिडेंट ने कब इसको सिग्नेचर किया, ये डेट तो एग्जाम में अभी तक नहीं देखी गई कि इसके बारे में पूछा हो, लेकिन एससी एसटी एक्ट प्रवर्त कब से हुआ, ये डेट एग्जाम में पूछी जाती है। तो आप ध्यान रखिएगा मित्रों, तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को एससी एसटी एक्ट जो है पूरे भारत पर लागू किया गया था।
अब मित्रों एक प्रश्न उत्पन्न होता है कि इस डेट को कैसे याद रखें। तो देखिए मित्रों, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था कि ग्यारह सितंबर को मोहम्मद अली जिन्ना साहब की मृत्यु हुई थी, उसी तरीके से आप इसको दिमाग में बिठाइए कि हमारे जो राष्ट्रपिता हैं महात्मा गांधी, उनकी मृत्यु तीस जनवरी को हुई थी। तो इस डेट से कि महात्मा गांधी की मृत्यु तीस जनवरी को हुई थी और महात्मा गांधी जी जो है अनुसूचित जाति वर्ग, अनुसूचित जनजाति वर्ग से बहुत जो है प्रेम करते थे। उन्होंने ही अनुसूचित जाति वर्ग के जो लोग हैं उनको हरिजन शब्द दिया था, हरिजन शब्द से संबोधित किया था। तो इसी तरीके से इनकी डेथ जिस दिन हुई थी उसी दिनांक से ध्यान रखिए, मतलब ईयर ध्यान मत रख, याद करना मित्रों, केवल डेट ध्यान रखना। इसी डेट से जो है हमारा जो S C S T act है वो लागू किया गया। अब मित्रों बात करते हैं इसके स्ट्रक्चर की कि एससी एसटी एक्ट जो है कितनी धाराएं हैं, कितने चैप्टर्स हैं और उनको याद करने की ट्रिक क्या है। देखिए मित्रों, एससी एसटी एक्ट में जो है टोटल फाइव चैप्टर्स हैं। मित्रों पांच चैप्टर हैं, ध्यान रखना। अब इनको याद कैसे करें कि पांच चैप्टर हैं, तो मित्रों अनुसूचित जाति एवं जनजाति जो वर्ड है इसका जो पहला अक्षर है अनुसूचित, ये अपने आप बता देता है कि इसमें पांच चैप्टर है, क्योंकि अनुसूचित शब्द जो है ये कुल पांच अक्षरों से मिलकर बना है। तो आपके सामने जब भी, भी अनुसूचित जाति जनजाति अधिनियम में कितने चैप्टर हैं तो आप बिठा लीजिए कि पांच हैं। अब मित्रों अनुसूचित जाति एवं जनजाति अधिनियम में टोटल तेईस सेक्शंस हैं। इसका मतलब जो जो पांच पार्ट हैं ये तेईस सेक्शंस को अपने आप में समाहित किए हुए हैं। अब इसको याद कैसे करें मित्रों, देखिए पांच चैप्टर हैं, इसको हमने याद करने का ट्रिक बताया कि पांच चैप्टर हैं। अब पांच को हम ऐसे भी लिख सकते हैं two plus three is equal to five. केवल याद करने के लिए, दिमाग में स्टोर करने के लिए कि twenty three is equal to five मतलब two three two plus three is equal to five, इसको आप ऐसे दिमाग में याद रख लीजिए कि एससी एसटी एक्ट में जो है पांच चैप्टर हैं और तेईस धाराएं हैं। और मित्रों दो हज़ार पंद्रह के संशोधन के द्वारा जो है इस एक्ट में एक शेड्यूल जोड़ी गई है जो कि I P C के कुछ अपराधों के बारे में चर्चा करती है, बताती है, जिस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। अब मित्रों बात करते हैं इसके चैप्टर्स की। देखिए मित्रों बहुत सिंपल सी बात है, जब कभी भी कोई एक्ट बनाया जाता है तो उसका जो पहला चैप्टर होता है वह हमेशा कुछ प्रिलिमिनरी बातें, कुछ प्रारंभिक बातें करता है। तो एससी एसटी एक्ट का जो पहला चैप्टर है वह भी प्रिलिमिनरी बातें करता है और इस चैप्टर में दो सेक्शन है, टू सेक्शन है, धाराएं हैं।
तो इन दोनों धाराओं में क्या है, तो मित्रों सिंपल सी बात प्रिलिमिनरी बातें हैं। कैसी, जैसे कि इस अधिनियम का नाम क्या है, ये अधिनियम कब से लागू होगा, ये अधिनियम जो है इसका प्रवर्तन क्षेत्र कितना है, ये सब धारा एक बताती है। और धारा दो जो है परिभाषाओं पर बात करती है। देखिए मित्रों, हर अधिनियम में कई सारे ऐसे शब्द होते हैं जिनको संसद या हमारी विधायिका ये चाहती है कि उनका एक एग्जैक्ट मीनिंग, एक परफेक्ट अर्थ निकाला जाए। इसीलिए परिभाषा वाले चैप्टर में, परिभाषा वाली धारा में उन सभी शब्दों को परिभाषित किया होता है, जिससे कि जब कभी भी अर्थान्वयन किया जाए उन शब्दों का तो उनका अर्थ वह लिया जाए। तो इस चैप्टर में ये दो धाराएं हैं। इसके बाद मित्रों बात करते हैं चैप्टर सेकंड की। देखिए मित्रों, बहुत सिंपल सी बात है कि इस एक्ट को बनाने के पीछे कारण यही था कि अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग पर जो कृत्य अत्याचारी कृत्य जो उन पर हो रहे थे उनको हमें अपराध घोषित करना था। तो इसकी शुरुआत बेसिकली देखें तो चैप्टर सेकंड जो है ऑफेंस ऑफ एट्रोसिटी की बात करता है, अत्याचार के अपराध की बात करता है। तो इस चैप्टर में उन कृत्यों को जो कि अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के साथ किए जाते हैं, अमानवीय व्यवहार वगैरह ये सब किए, उनको जो है अपराध घोषित किया गया है। अब मित्रों इसको याद कैसे करें कि इसमें कितनी धाराएं हैं, तो देखिए मित्रों बहुत सिंपल सी बात है, इसमें धारा तीन से लेकर नौ तक धाराएं इसमें शामिल हैं और इनको अगर टोटल करें तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो टोटल सेवन सेक्शंस हैं। कितनी सेक्शंस हैं मित्रों? सेवन। अब देखिए इसको याद कैसे करना। देखिए ऑफेंस शब्द जो है, ये ऑफेंस शब्द में भी सात शब्द हैं, तो इसको आप ध्यान रख सकते हैं कि सेकंड चैप्टर में जो कि ऑफेंस से स्टार्ट होता है, ऑफेंस ऑफ एट्रोसिटी की बात करता है, इस चैप्टर में टोटल सेवन सेक्शंस हैं। तो अब बात करते हैं मित्रों हमारे S C S T act के थर्ड चैप्टर की। मित्रों चैप्टर थ्री जो है ये निष्कासन की बात करता है। देखिए मित्रों, किसी क्षेत्र में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि बार बार एससी एसटी अधिनियम के अंतर्गत अपराध करते हैं और ऐसे लोगों को उस क्षेत्र से अगर बाहर कर दिया जाए तो हो सकता है कि वो लोग जो हैं या तो सुधर जाए या फिर ये संभावना रहती है कि उस क्षेत्र में उन लोगों को संरक्षण, जो कि एससी एसटी वर्ग है, उनको संरक्षण बना रहे। तो ऐसी स्थिति में जो हमारा जो थर्ड चैप्टर है एससी एसटी एक्ट का, जो कि निष्कासन की बात करता है ऐसे लोगों को। मित्रों ये जो चैप्टर है, चैप्टर थर्ड जो है, ये सेक्शन टेन से लेकर थर्टीन तक फैला हुआ है और इस चैप्टर में कुल चार धाराएं हैं। अब मित्रों याद कैसे करें कि चार धाराएं हैं, इसके साथ साथ ये याद करें कैसे करें कि भाई जो चार धाराएं वो धारा दस से तेरह तक चलती हैं। तो बहुत सिंपल सी बात है, चार धाराएं हैं, इसको याद करने का सिंपल सा जो शब्द है निष्कासन शब्द। देखिए मित्रों इस निष्कासन शब्द में चार अक्षर हैं, निष्कासन। कुल चार अक्षर हैं जो कि पूरे हैं और एक अक्षर आधा है, तो आधे अक्षर को आप छोड़ दीजिए, केवल आप जो पूरे अक्षर हैं उनसे दिमाग में बैठा लीजिए कि इस अधिनियम के अध्याय तीन में चार धाराएं हैं। अब प्रश्न उठता है कि ये अध्याय धारा दस से स्टार्ट होता है, तो देखिए सिंपल सी बात है, इस शब्द को देखिए एक्सटर्मेंट, इस शब्द में मित्रों जो है टोटल अल्फाबेट जो है आप इनको काउंट करेंगे तो ये दस अल्फाबेट हैं। तो इस तरह से आप दिमाग में इसको आपको याद हो सकता है कि इस चैप्टर में जो है चैप्टर सेक्शन टेन से लेकर जो कि एक्सटर्नमेंट में दस वर्ड हैं उससे आप जो है निकाल सकते हैं, सेक्शन टेन से लेकर सेक्शन थर्टीन तक ये प्रोवाइडेड है। अब मित्रों बात करते हैं अगला चैप्टर, चैप्टर फोर का। देखिए मित्रों बहुत सिंपल सी बात है, हमने बात कर ली, हमारे इस एक्ट ने बता दिया कि ऑफेंस क्या होगा, उन लोगों को जो बार बार अपराध कर रहे हैं निष्कासित कर देंगे। लेकिन एक सिंपल सी बात है, ये कार्रवाई करेगा कौन, किसको अधिकार है कि वो इन दोनों एक्ट सेक्शंस के तहत जो है कार्रवाइयां कर सकते हैं। तो मित्रों उसके लिए स्पेशल कोर्ट्स का गठन किया गया है जो कि चैप्टर फोर में है। मित्रों ये चैप्टर फोर जो है सेक्शन फोर्टीन, फोर्टीन ए और फिफ्टीन, इन तीन सेक्शंस में डिस्ट्रीब्यूट है या इन तीन सेक्शन को मिलाकर चैप्टर फोर बनता है। अब इसके बाद मित्रों बात करते हैं चैप्टर फोर ए की। देखिए मित्रों चैप्टर फोर ए जो है right of victims and witnesses की बात करता है, जो कि S C S T act amendment दो हज़ार पंद्रह के द्वारा जोड़ी गई है। देखिए मित्रों जब ये एक्ट बना था तो हमारे जो विधि निर्माता थे उन्होंने लगभग सारे प्रावधान तो कर दिए थे, लेकिन उनसे एक प्रावधान छूट गया था कि भाई उन लोगों को हम कैसे संरक्षित करेंगे जिन जो कि इन अपराधों के विक्टिम्स हैं, तो ऐसी और उनके राइट क्या होंगे उन विक्टिम्स के। इसके साथ साथ हर मामले में जो साक्षी होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और ये संभावना बनी रहती है कि उन साक्षियों को जो है किसी भी प्रकार से प्रताड़ित किया जा सकता है, उनको जो है साक्ष्य बदलने पर मजबूर किया जा सकता है। तो ऐसी स्थिति में ऐसे विक्टिम्स जो कि पीड़ित हैं, ऐसे साक्षी जो कि साक्ष्य देने के लिए न्यायालय में आएंगे, इनके क्या राइट्स हैं, इनको क्या क्या संरक्षण मिलने चाहिए हमारे प्रशासन के द्वारा, इन सब बातों के बारे में जो है सेक्शन चैप्टर फोर में जो है बताया गया है। अब इसके बाद में तो हर एक्ट में एक लास्ट सेक्शन होती है मिसलेनियस, जो कि कुछ ऐसी बातों को करती है जो कि मेन चैप्टर्स में तो नहीं आती, लेकिन कुछ छोटी मोटी बातें हैं जिनके बारे में जो है मिसलेनियस पार्ट रहता है। तो इसका लास्ट पार्ट जो है मिसलेनियस है। अब मित्रों इसी के साथ यह वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं और अगली वीडियो जो हमारी होगी जो बेसिकली सेक्शन वन और टू पर बेस्ड होगी पूरी तरह, और उसमें हम आपको सेक्शन टू में जो नए टू थाउजेंड फिफ्टीन के द्वारा नए वर्ड जोड़े गए हैं उनके बारे में डिटेल डिटेल से बताएंगे। इसके साथ साथ मित्रों हम उसमें कंपैरिजन बताएंगे कि दो हज़ार फिफ्टीन से पहले, संशोधन से पहले जो व्यवस्था थी वो क्या थी और दो हज़ार पंद्रह के अमेंडमेंट के बाद क्या व्यवस्था है। चलिए मित्रों, इसके साथ वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद। आप हमारे आपको अगर हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को लाइक कीजिए, इस और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।